Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं पोहे और आलू की बहुत ही बढ़िया सा नाश्ता, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और सभी को बहुत पसंद आता है। तो आइए देखते हैं इसे हम अपने घर पर आसानी से किस तरह से बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये मैंने एक कप पोहे लिए हैं और जिन्हें मैंने अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। साफ़ करके ही हम पोहे का इस्तेमाल करेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी हमें थोड़ा-थोड़ा करके ही इसमें ऐड करना है। इसे हम जस्ट गीला ही करेंगे ताकि ये अच्छी तरह से मॉइस्ट हो जाए और बाद में हम इसका इजीली डो बना सकें। मिक्स करेंगे इसे अच्छी तरह से ताकि पानी अच्छी तरह से इसमें लग जाए। तो धीरे-धीरे ही हमें इसे पा-, इसमें पानी ऐड करना है। तो इसी तरह से हम इसको मिक्स करेंगे और पानी ऐड करते जाएंगे जब तक ये अच्छी तरह से गीला ना हो जाए। तो अब मैं इसे रख दूंगी साइड पर, अच्छी तरह से फूल कर तैयार हो जाएगा। और अब हम बनाएंगे इसकी स्टफिंग। तो स्टफिंग के लिए मैंने तीन आलू लिए हैं जिसे मैंने बॉईल करके लिया है और ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। इसे हम ब्रीक वाली साइड से ही ग्रेट करेंगे ताकि इजीली ये अच्छी तरह से स्टफिंग हमारी तैयार हो सके। तो देखिए, मैंने ये वाला ग्रेटर का इस्तेमाल किया है जो ब्रीक होता है, तो इसी से मैंने इसे ग्रेट किया है। तो फ्रेंड्स, अब हम इसमें डालेंगे कुछ Ingredients, तो देख लेते हैं। ये मैंने काफ़ी सारा धनिया डाल दिया है, हरा धनिया, और एक कटी हुई हरी मिर्च ली है मैंने फ्लेवर के लिए, और छोटा सा टुकड़ा मैंने अदरक का ग्रेट कर लिया है, वो भी मैंने डाल दिया है इसमें। और अब मसाले देख लेते हैं। मसालों में मैंने क्या लिया है, आधा चम्मच के करीब लिया है Garam masala, आधा चम्मच ही लिया है आमचूर पाउडर, आधा चम्मच आ, आ, मैंने लिया है Chat masala, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, और आधा चम्मच ही लिया है मैंने लाल मिर्च का पाउडर। तो मैंने Garam masala ही लिया है मेन, ताकि सभी मसालों का फ्लेवर इसमें अच्छी तरह से आ जाए। और Chat masala और आमचूर इसमें ज़रूर हम डालेंगे ताकि इसमें थोड़ा सा खट्टा फ्लेवर आए। अगर आप नींबू का रस डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। तो अब हम इसे करेंगे हाथ से अच्छी तरह से मिक्स, ताकि सभी चीज़ें आलू में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं। तो ये देखिए कितनी अच्छी तरह से ये मिक्स हो चुकी हैं और स्टफिंग हमारी बिल्कुल तैयार है। और अब मैं फ्रेंड्स इसके छोटे-छोटे बॉल्स बना लूँगी ताकि इजीली हम स्टफ़ कर सकें। तो रख देते हैं इसे भी साइड पर और देख लेते हैं हमारे पोहे का क्या हालचाल है। तो पोहा भी हमारा अच्छी तरह से फूल कर तैयार हो चुका है, ये देख रहे हैं आप।
तो अब मैं इसे अच्छी तरह से मैश करती हूँ और देख लेते हैं कि ये मैश हो रहा है कि नहीं। और पानी का इस्तेमाल हम और भी कर सकते हैं अगर अच्छी तरह से मैश नहीं हो रहा है, पर ये अच्छी तरह से हो रहा है मैश। तो अब मैं डालूँगी इसमें कुछ फ्लेवर्स। तो पहले मैं फ्लेवर्स ऐड कर देती हूँ, बाद में हम इसे और अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। तो मैं ये ले रही हूँ नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक लिया है मैंने। और थोड़ा सा फ्रेंड्स इसमें मैं कलर के लिए डाल रही हूँ हल्दी पाउडर और एक चम्मच के करीब मैं इसमें डालूँगी कुकिंग ऑयल। इससे बहुत ही क्रिस्पी ये हमारा नाश्ता बनकर तैयार होगा। अब करेंगे इसे अच्छी तरह से मिक्स और इसे हम बहुत ही स्मूथ इसका डो तैयार करेंगे। देखिए कितना इजी ये मैश हो रहा है अब पोहा, क्योंकि ये बहुत अच्छी तरह से फूल चुका है। और एक कप से थोड़ा सा ऊपर इसमें पानी हम पूरा डाल चुके हैं। तो ये देख लीजिए इसे अच्छी तरह से इसका हम डो बनाकर तैयार करेंगे। जिस तरह से हम रोटी बनाने के लिए डो तैयार करते हैं बिल्कुल उसी तरह का डो हमें चाहिए, बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट डो ही हम इसका लगाकर तैयार करेंगे। और कलर के लिए मैंने इसमें थोड़ी सी हल्दी मिक्स की है जिससे इसका कलर बहुत बढ़िया आएगा। तो ये लीजिए हमारा डो बन बिल्कुल तैयार हो चुका है। ये देखिए अब ये बाइंड होना स्टार्ट हो चुका है। और ये देखिए कितनी अच्छी तरह से सॉफ्ट हमारा डो तैयार हुआ है। और इसी तरह का डो हमें चाहिए। अब हम बनाते हैं बढ़िया सा इसका नाश्ता। तो देखिए मैंने बॉल्स भी बना लिए हैं आलू की स्टफिंग जो हमने तैयार की थी। और मैं थोड़ा सा मिक्सचर लूँगी पोहे का हाथ में इस तरह से और इसे फ्लैट करेंगे, अच्छी तरह से फ्लैट करेंगे ताकि उसमें आलू की बॉल हम अच्छी तरह से स्टफ़ कर सकें। ये देखिए इस तरह से, और पोहे को इस तरह से हम इस पर कवर कर देंगे, चारों तरफ से अच्छी तरह से कवर करेंगे। बहुत आसान है ये। इस तरह से हम अगर नाश्ता बनाते हैं और खाने में इतना टेस्टी बनता है फ्रेंड्स, मैं आपको क्या बताऊं, बहुत ही क्रंची ये फ्लेवर इसका आता है। अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट होते हैं और बाहर से ये बहुत ही क्रिस्पी बनता है। तो इसी तरह से हम इसका एक टिक्की का रूप दे देंगे। ये देखिए, आप यकीन मानिए ये बहुत ही टेस्टी हमारा नाश्ता बनता है। आप इसे एक बार अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आया और एक बार नहीं, आप इसे बार बार बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से, तो बहुत ही आसानी से हम इसे टिक्की का रूप दे देते हैं। और अब इसमें से बिल्कुल भी हमारी जो स्टफिंग है वह बाहर नहीं निकलेगी।
चारों तरफ से कवर होना चाहिए बस। ये देखिए टिक्की हमारी बिल्कुल बनकर तैयार हो चुकी है। तो मैं इसे रख दूंगी प्लेट पर और इसी तरह से मैं आपको दूसरी एक और बनाकर दिखाती हूँ। और आप यकीन मानिएगा भी, आप कोई भी नहीं बता सकता कि ये पोहे से हमने ये टिक्की बनाई है। ये देखिए इस तरह से हम फ्लैट करेंगे इसको थोड़ा सा। चकला बेलन की इसमें बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ती है, बहुत ही आसानी से हम इसे हाथों से ही इस तरह से बना लेते हैं। तो ये देखिए ये भी कवर हो गया है। एक बार कवर हो जाए तो फिर इसे आप आराम से थोड़ा सा प्रेस करके टिक्की की शेप दे दें। ये देखिए इस तरह से। और ऑयल मैंने गरम करने के लिए रख दिया है गैस के ऊपर। ये देखिए ये भी टिक्की हमारी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। इसी तरह मैं दो और टिक्की बनाकर तैयार कर लूँगी, बाकी बाद में बना लेंगे। ये देखिए मैंने चार टिक्कियाँ बना ली हैं और ऑयल भी बिल्कुल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब फ्राई करते हैं इसे हम और बनाते हैं एक बढ़िया सा नाश्ता जो आप कभी भी बनाकर खा सकते हैं। बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में भी आप इसे दे सकते हैं। बहुत ही टेस्टी ये बनकर तैयार होता है और बच्चों को तो बहुत पसंद आएगा। तो देखिए कितनी अच्छी तरह से ये फ्राई हो रहा है। जब तक इसमें झाग आनी बंद होगी तब हम इसे टर्न करेंगे। ये देखिए अब इसमें झाग कम हो गई है ऑयल में, अब हम इसे टर्न कर देंगे। ये देखिए इस तरह से इसे अच्छा गोल्डन कलर आने तक फ्राई करेंगे। मैं बाकी की भी इसी तरह बनाकर तैयार कर लेती हूँ। तो बाकी के भी हमने बनाकर तैयार कर लिया और ये बैच हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है, ऊपर से बहुत ही ज़्यादा क्रंची है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट। बहुत ही टेस्टी हमारा नाश्ता ये बनकर तैयार हुआ है फ्रेंड्स। ये देखिए, तो मैं सभी को निकाल लूँगी इसमें से और दूसरा बैच डाल देते हैं इसमें और उसे भी इसी तरह से फ्राई कर लेते हैं। आप इसे चटनी के साथ, सॉस के साथ, मेयोनीज़ के साथ, किसी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। सभी के साथ ये बहुत टेस्टी लगता है। बस एक बार इसे आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आप भी इसे बहुत पसंद करेंगे। तो ये देखिए ये भी बैच हमारा तैयार हो चुका है बिल्कुल, और कलर देखिए कितना बढ़िया आया है और कोई भी नहीं कह सकता ये पोहे के साथ हमने बनाए हैं। तो देखिए तो फ्रेंड्स, तैयार है आपके लिए पोहे और आलू का बढ़िया सा नाश्ता। एंजॉय कीजिए आप भी इस तरह से बनाकर अपने घर पर। मैं आपको एक टिक्की तोड़कर भी दिखाती हूँ कि किस तरह से क्रिस्पी बनी है। ये देखिए, नाइफ़ के साथ मैं इसको कट करूँगी। वाओ, देखिए कितनी बढ़िया हमारी टिक्की बनकर तैयार हुई है। थोड़ा सा मैं खा कर भी देख लेती हूँ टेस्ट इसका। बहुत ही बढ़िया टेस्टी हमारी ये टिक्की बनकर तैयार हुई है फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अभी तक आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए फ्रेंड्स। बेल का बटन तो ज़रूर प्रेस कीजिए। और फिर मिलती हूँ एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।